हाय गाइस, तो आज हमारे पास एक क्वेश्चन है कि if all the let all the words with or without meaning are written using the letters of the word queen and are arrange in English dictionary then the position of the word queen. Okay, मतलब इस क्वेश्चन का मतलब हमको समझा देता हूँ। यहाँ पे पूछा है कि मतलब जी ये वीड वर्ड है QUEEN, ठीक है, इसको मतलब मीनिंगलेस भी हो सकता है, मीनिंग के साथ भी हो सकता है। QUEEN को अरेंज करेंगे तो डिक्शनरी में उसका मतलब पोजीशन कितना होगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है 2019 का NIMCET का। ओके, तो इस क्वेश्चन का आज करने वाले हैं और इसका इजी ट्रिक्स, शॉर्ट ट्रिक्स देखेंगे, ठीक है, बहुत इजीली हो सकता है। तो मैं हर एक स्टेप एक्सप्लेन करूंगा ताकि आपको मतलब, अ, क्वेश्चन समझ आए ईजिली। ओके, तो पहले मैं कर करेंगे इसको लिख लेंगे Q U E E N, ठीक है। तो हमको इसको असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है, ठीक है। असेंडिंग ऑर्डर मतलब जैसे पहले आपको मान लीजिए बी सी डी ई है, ठीक है, और इधर ए लिख लेते हैं, ठीक है। तो ए का वैल्यू हम वन देंगे, ठीक है, इधर ए लिखा है तो ए का वैल्यू फिर, फिर भी हम वन देंगे। उसके बाद बी आता है तो बी का वैल्यू हम टू देंगे, सी का वैल्यू हम क्या होता है, उसके बाद थ्री आता है, उसके बाद डी का वैल्यू फोर, उसके बाद ई का वैल्यू फाइव, ठीक है, ऐसे लिखेंगे। तो उसके बाद सबसे पहले का कौन सा लेटर आता है, ई, इसलिए इस ई का वैल्यू वन देंगे। उसके बाद ई का वैल्यू वन देंगे। उसके बाद कौन सा लेटर आता है, A B C D E F G H I J K L M N, ठीक है, O P Q R S T U, ठीक है। तो उसके बाद सॉरी you लिख दिया, यहाँ पे फोर होगा। ओके, उसके बाद हमको क्या करना होगा, तीन से छोटा वैल्यू, मतलब इधर से शुरू करना, तीन से छोटा वैल्यू कौन कितना है उसको यहाँ लिखना है। तीन से छोटा वैल्यू एक दो तीन, तो इधर हम लिख देंगे तीन। चार से छोटा वैल्यू कौन कितना है, वन टू थ्री, तो इधर हम लिख देंगे थ्री। एक से छोटा वैल्यू कितना है, जीरो, एक से छोटा वैल्यू जीरो, दो से छोटा वैल्यू जीरो, तो इधर हम लिख देंगे जीरो। और इधर क्या करेंगे, जीरो से लेकर जितना तक होगा एन फैक्टोरियल तक लिखेंगे। जैसे यहाँ पे zero factorial, one factorial, two factorial, three factorial, four factorial, ठीक है। एक चीज़ आपको नोटिस करने वाली बात है जो कि वन टू थ्री फोर फाइव, तो यहाँ पे फाइव लेटर्स होगा, तो ठीक है, तो यहाँ पे फोर फैक्टोरियल होगा, लास्ट में फोर फैक्टोरियल होगा। यहाँ पे आ, हमें क्या करना होगा, उसके बाद पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो फर्स्ट है थ्री इंटू फोर फैक्टोरियल लिख लेंगे, उसके बाद प्लस करेंगे, उसके बाद थ्री इंटू थ्री फैक्टोरियल लिख लेंगे। ओके, उसके बाद क्या करना होगा, जितना लेटर रिपीट है, जैसे यहाँ पे दो लेटर रिपीट है तो हमको लिखेंगे टू फैक्टोरियल, यहाँ पे चार लेटर रिपीट हो, चार लेटर, या फिर मतलब मान लीजिए आपका ई ई बी बी होता तो two factorial into two factorial लिखता, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे दो वैल्यू रिपीट है तो टू फैक्टोरियल लिख देंगे। उसके बाद इसके बाद इसके पहले दो लेटर दो, दो वैल्यू रिपीट है तो इधर लिख देंगे टू फैक्टोरियल। ओके, तो थ्री फैक्टोरियल का वैल्यू कितना होता है, three into two into one कितना होता है, सिक्स, ठीक है। तो हम इधर लिख देंगे three into six by two plus इधर कर देंगे three into twenty four by two. Okay, four factorial value twenty four होता है। ओके, तो इधर क्या हो रहा है, इधर हो जाएगा थ्री, तो ये हो जाएगा नाइन प्लस आ जाएगा, इधर प्लस आ जाएगा और इधर हो जाएगा फोर ट्वेल्व, तो थर्टी सिक्स। तो थर्टी सिक्स प्लस नाइन कितना होता है, थर्टी सिक्स प्लस नाइन कितना होता है, फोर्टी फाइव। ओके, तो आप बोलोगे कि या तो कौन सा आंसर नहीं है, तो आप बोलता हूँ कि मतलब QUEEN का पोजीशन पूछा है, QUEEN से, QUEEN से पहले ना फोर्टी फाइव वर्ड्स आएगा, ठीक है, QUEEN से पहले फोर्टी फाइव वर्ड्स आएगा, ठीक है। इसके लिए QUEEN कितना पोजीशन पे आएगा, प्लस वन ऐड हो जाएगा, तो QUEEN का पोजीशन कितना हो गया, फोर्टी सिक्स, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। ऐसे ही आप कोई भी क्वेश्चन का आंसर इजीली सॉल्व कर सकते हो जो कि Dictionary Problem होगा। ओके।